Hello friends, welcome to my channel baby mommy help. मैं मेघा आपका अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? I think सभी स्वस्थ होंगे और बहुत ही खुश होंगे। बच्चे कब पलटना शुरू करते हैं? डेवलपमेंट माइलस्टोन होता है। जी हाँ दोस्तों, जब आपका बच्चा जन्म लेता है और वो तीन साढ़े तीन महीने का हो जाता है, उसके बाद से हर माता पिता ये सोचने लगते हैं कि अब हमारा बच्चा कब पलटना शुरू होगा। तो दोस्तों, आज बच्चे के पलटने से रिलेटेड मैं पूरी जानकारी लेकर आई हूँ और उम्मीद करूँगी आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे। अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए, रोल होना या पलटना बच्चे के डेवलपमेंट का सबसे पहला माइलस्टोन में से एक है। एक छोटा सा बच्चा जो खुद से कुछ नहीं कर सकता है, उसे पलटता या रोल होता देखकर बहुत खुशी होती है। यह स्किल बच्चे में समय के साथ धीरे धीरे अपने आप ही आ जाती है। इससे पता चलता है कि बच्चे के बाजुओं में ताकत बढ़ रही है। हालांकि आगे से पीछे और पीछे से आगे की ओर रोल होने के लिए अलग-अलग मसल्स और स्किल्स की ज़रूरत पड़ती है। अब बात करते हैं सबसे पहले बच्चा कब पलटना शुरू करता है, कितने महीने से पलटना शुरू करता है। देखिए, बच्चे किस उम्र में पलटना शुरू करते हैं, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, लेकिन इसका कोई पर्टिकुलर आंसर नहीं है क्योंकि समय या उम्र नहीं होती है इस चीज़ की। कुछ बच्चे तो तीन से चार महीने की उम्र में रोल होना शुरू कर देते हैं और कुछ सात महीने की उम्र में भी रोल नहीं होते हैं। हालांकि पाँच से सात महीने के बच्चों में फ्लेक्सिबिलिटी आ जाती है, जिसकी वजह से उनमें अलग-अलग डायरेक्शन में पलटने की स्किल्स डेवलप होने लगती हैं। जैसे आगे से पीछे, पीछे से आगे और अगल-बगल में वो आसानी से रोल होना शुरू कर देते हैं। जब आपका बच्चा पलटना शुरू कर देता है तो क्या सावधानियां रखनी चाहिए? देखिए, बच्चे को एक तरफ से दूसरी तरफ रोल करता देखना बहुत अच्छा लगता है। हालांकि इसके लिए आपको सावधानियां बरतना बहुत ज़रूरी होता है। बच्चे का डायपर या उसके कपड़े बदलते समय आप बच्चे को टेबल या किसी ऊंची जगह रखने के बजाय ज़मीन में मैट बिछा कर रखें ताकि बच्चा पलटते समय गिरे ना। कि अगर आप कुछ भी चीज़ लेने के लिए उठते हैं, इतनी देर में अगर बच्चा पलट जाता है तो बच्चा गिर भी सकता है। बच्चे को ज़मीन पर रखते समय ध्यान रखें कि आसपास कोई भी चीज़ या खिलौना ना रखें ताकि उसे चोकिंग का खतरा ना हो, बच्चा उठाकर उसमें मुंह में भी दे लेता है। जब बच्चा पलटना शुरू कर दे तो आप उसे लंबे समय तक अकेला ना छोड़ें, बेड पर अकेला ना छोड़ें। अगर बच्चे को बेड पर आपने लिटाया है तो आपको उसके चारों तरफ पिलो या ब्लैंकेट लगा देने चाहिए जिससे कि बच्चा ना गिरे। आप बच्चे को उसके कुछ साल बड़े बहन भाई के पास ना सुलाएं। सोते समय बड़ा बच्चा उस पर हाथ या पैर रख सकता है, जिसकी वजह से भी बच्चे को प्रॉब्लम हो सकती है।
बच्चे के आसपास कोई भी चीज़ ऐसी आपको नहीं रखनी है, छोटी चीज़ जो बच्चा उठा ले और मुंह में दे ले या बच्चे को चुभ जाए। बच्चा अगर करवट लेके उसके पास आ जाता है तो बच्चे के लिए प्रॉब्लम हो सकती है। अब बात आती है, बहुत बार पूछा जाता है कि अगर हमारा बच्चा प्री मैच्योर है तो क्या होगा। देखिए, प्री मैच्योर बच्चे फुल टर्म बच्चे की तुलना में देर से पलटना शुरू करते हैं। जैसे सिक्स महीने का प्री मैच्योर बच्चा जो दो महीने ही दुनिया में आ गया है, उसकी उम्र चार महीने मानी जाती है। इसलिए यदि वह छः महीने में यह माइलस्टोन पूरा करता है तो वह चार महीने के बच्चे के समान ही हुआ। ये बिल्कुल सामान्य है। बेबी पलटना कैसे सीखेगा? देखिए, बच्चा पलटना या रोल होना धीरे धीरे सीखता है। रोलिंग ओवर माइलस्टोन को पूरा करने के लिए बहुत सारे डेवलपमेंट होते हैं। देखिए, पहला महीना बच्चा मुश्किल से अपना सिर हिला पाता है। दूसरा और तीसरा महीना बच्चा साइड में मुड़ सकता है। कुछ बच्चे इस समय पेट से पीठ के बल आसानी से रोल हो जाते हैं। तीसरा और चौथा महीना बच्चा सिर को ऊपर की ओर उठा सकता है क्योंकि उसकी गर्दन की मसल्स मजबूत हो जाती हैं। हालांकि बच्चे का सिर आगे व पीछे की ओर हिलता रहेगा। बच्चा अपना सिर व कंधा थोड़ा बहुत उठा सकता है, पुशअप पोजीशन में आ सकता है, जिससे पीठ की मसल्स को मजबूत होने में मदद मिलती है। अब बात करते हैं चौथे और पाँचवें महीने की। बच्चा पुशअप पोजीशन में बहुत ज़्यादा खेलेगा। बच्चा शरीर को स्ट्रेच करके खिलौने और अन्य चीज़ों तक पहुंचने का प्रयास करेगा। बच्चा पीठ के बल आगे की ओर रोल करेगा। बच्चा सिर को बेहतर तरीके से संभाल सकेगा। अब बात करते हैं पाँचवें और छठे महीने की। बच्चे का सिर हिलना बंद हो जाता है और वह बैठकर अपना सिर होल्ड कर सकेगा। बच्चा सीना होल्ड कर सकेगा और पेट के बल से पीछे की ओर रोल हो सकेगा। इस समय तक कुछ बच्चे क्रॉल करना शुरू कर देते हैं। बच्चे को पलटना कैसे सिखाएं? देखिए, पेट के बल लेटने से बच्चे के मोटर स्किल्स का बहुत अच्छे से डेवलपमेंट होता है। इस पोजीशन की वजह से बच्चा पुशअप पोजीशन में आता है, जिससे उसका शरीर, गर्दन और बाजू मसल सब मजबूत होते हैं। बच्चे को दोनों तरफ वह पीठ के बल की पोजीशन में भी खेलने के लिए प्रेरित करें। जब आपका बच्चा पंद्रह बीस दिन का होता है तभी से ही बच्चे को टमी टाइम देना शुरू करें। बच्चे की मालिश ज़रूर करें जिससे कि बच्चे की मसल्स मजबूत बने। बच्चे को थोड़ी देर पिलो का सहारा देकर आप लिटा सकते हैं, जिससे और थोड़ी देर जब आप बच्चे को लिटाते हैं तो सपोर्ट दें बच्चे की बैक को, तो धीरे धीरे क्या होता है कि बच्चे की मसल्स मजबूत हो जाती हैं और बच्चा हाथों के बल अपने आप को ऊपर की तरफ उठाना शुरू कर देता है। तो इस तरीके से बच्चा जल्दी पलटना सीखता है अगर आप बच्चे के साथ थोड़ी सी मेहनत करते हैं। टमी टाइम अगर आप बच्चे को देते हैं तो मसल्स, रीढ़ की हड्डी और गर्दन की जो ये मसल्स होती है बच्चे की काफ़ी मजबूत हो जाती है। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you for watching baby mommy help. Thank you. नमस्कार।